जय हिंद to all my respected aspirants on behalf of Goyala Classes मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। जैसा कि आपके जो मेंस हैं वो कुछ ही दिन रह गए हैं, तो उसी से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है वो आज वो आपके साथ डिस्कस किए जा रहे हैं, राइट। तो आइए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो एक न्यू स्टार्ट एक एग्रीमेंट है, एग्रीमेंट किसके मध्य है ये आप पिक्चर में समझ पा रहे होंगे। एक तरफ बाइडन साहब हैं, एक तरफ व्लादिमीर पुतिन है, तो आप समझ रहे होंगे ये बात मैं कर रहा हूँ रशिया और अमेरिका के बीच, राइट। हाल ही में क्या हुआ था, फरवरी के माह पे 2023 में जो रशिया है वो इस एग्रीमेंट से बाहर हो गया है। और ये एग्रीमेंट कैसा है, एग्रीमेंट दो तरह के होते हैं मुख्यतः जब हम इंटरनेशनल को पढ़ते हैं। एक होता है बायलेटरल, मतलब दो लोगों के बीच, और एक होता है मल्टीलेटरल, यानी कि दो लोगों से ज़्यादा के बीच। तो ये एक बायलेटरल एग्रीमेंट था जिसमें रशिया बाहर आ गया, ठीक है। तो ये है, तो इसका नाम है स्टार्ट। स्टार्ट का एक फुल फॉर्म है, ये बेसिकली एक एब्रिविएशन है, आप जानते ही हैं, स्ट्रैटेजिक आर्म्स रिडक्शन ट्रीटी, ठीक है। और इसको स्टार्ट वन दिया गया था, ठीक है। इसमें ये जो साइन किया गया था ये 1991 में किया था, तब आप जानते ही हैं यूएसएसआर उस समय ही टूटा था। तो जब साइन किया गया था ये यूएसएसआर था, और जब इसे एग्जीक्यूट किया गया था 1994 में, तब इसमें से रशिया बाहर आ चुका था। तो अब हम देखते हैं कि 2023 में रशिया इसमें से बाहर आ चुका है, राइट। तो ये आपका इंपॉर्टेंट मुद्दा बन सकता है, राइट। तो ये बात आपने याद रखनी है। आगे देखते हैं। अब देखिए इसी से एक क्वेश्चन भी आ चुका है ट्वेंटी इलेवन पे, न्यू स्टार्ट का पूछा गया है, ठीक है। न्यू स्टार्ट भी हमने ये पढ़ा है, जिससे कि अब रशिया बाहर हो आ चुका है इस एग्रीमेंट से। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं ये एक मल्टीलेटरल तो है नहीं, ठीक है, ये एक बायलेटरल है, और ये किस किस के बीच है, यूएसए एंड रशिया। तो राइट आंसर क्या है इसका, ए। और ये क्वेश्चन कब आया था आपका, यूपीएससी ट्वेंटी इलेवन में ये क्वेश्चन पूछा गया है, राइट। तो इसी से आपका मेंस का क्वेश्चन बन सकता है। आइए आगे देखते हैं। अब यहाँ पर देखिए बात है state of Para. State of Para क्या है, ये जो आपका जो ब्राज़ील है, ब्राज़ील का जो नदन प्रोविंस है, जो उत्तरी उसका प्रांत है, उसको हम स्टेट ऑफ पारा कहते हैं, ठीक है। यानी कि ब्राज़ील का जो उत्तरी हिस्सा है उसको स्टेट ऑफ पारा कहते हैं। तो होता क्या था कि जो बीफ, बीफ आप जानते ही हैं, ये जो गाय वाला जो मांस होता है उसको बीफ कहा जाता है। तो ये जो ब्राज़ील काफ़ी मात्रा में इसको एक्सपोर्ट करता था चाइना की तरफ, परंतु हाल ही में जो ब्राज़ील का जो स्टेट ऑफ पारा है वहाँ पर देखा गया कि वहाँ की जो गाय है वो बीमार पड़ रही थी। तो यहाँ पर जो ब्राज़ील है उसने कंफर्म किया है कि उनकी जो गाय है उनको एक डिजीज़ हुई है जिसको मैड काउ डिजीज़ कहते हैं। मैड काउ डिजीज़ ये एक एक ब्रेन का जो नर्वस सिस्टम है उसको हिट करती है, न्यूरॉन्स को हिट करती है, और गाय जो होती है वो अलग सा बिहेव करने लगती है, ठीक है। तो इसको अगर आप इसको इसको इस पर फैट करते हैं, यानी कि इसको खाते हैं, तो वो भी आपके लिए नुकसानदेह होता है, ठीक है। तो ये बात आपने याद रखनी है, मैड काउ डिजीज़। तो मैड काउ डिजीज़ क्या है, एक सीएनएस पे अटैक करती है ये, ठीक है। और ये किसकी वजह से होती है, एक प्रोटीन है जिसका नाम है प्रायन, ठीक है। तो ये बात आपने याद रखनी है। आगे देखते हैं। अब नेक्स्ट है हमारा कि जो सुप्रीम कोर्ट है उसने एक एक मुद्दा जो है, जैसा कि आप जानते हैं कि अगर मैं एंटी डिफेक्शन की बात करूं, जिसे आप हिंदी में दल बदल कानून कहते हैं, जिससे संबंधित आपको जितने भी नियम हैं वो आपको अनुसूची दस में मिलता है, राइट। तो यहाँ पर क्या है कि जो अंतिम फैसला होता है, अगर कोई दल बदल कानून में कोई जो सदस्य है, चाहे वो सांसद है या विधायक है, उसके विरुद्ध अगर कार्रवाई चल रही है और जो अंतिम फैसला होता है, मतलब उसकी जो शुरुआत की जाती है, जो डिस्क्वालीफाई करने का जिसके पास अधिकार होता है, वो स्पीकर साहब होते हैं, यानी कि वो सदन के पीठासीन अधिकारी होते हैं। अगर मैं लोकसभा बोलूँ तो स्पीकर होंगे और अगर मैं विधानसभा बोलूँ तब भी स्पीकर होंगे, राइट। तो इनके पास अधिकार होता है, परंतु ऐसी स्थिति जब स्पीकर पे खुद एक नोटिस जारी किया गया है कि उनको भी दल दल बदल कानून के तहत एक नोटिस जारी किया गया है, तो उस स्थिति में क्या होता है, क्या स्पीकर किसी को डिस्क्वालीफाई कर सकता है? तो वहां पर अगर हम एक केस देखें, यहाँ पर आप देखिएगा 2016 का केस था, जो है नंबम नबम रेबाई का केस है। इसमें साफ कहा था माननीय उच्चतम न्यायालय ने कि जिस स्पीकर पे एक नोटिस आया हुआ है, ठीक है, कि उस पर खुद दल बदल कानून चल रहा है, तो वह स्पीकर डिस्क्वालीफाई नहीं कर सकता किसी और सदस्य का, ठीक है, क्योंकि उस पर खुद क्या है, एक नोटिस आया हुआ है, ठीक है। परंतु यहीं पर 2016 का जो उच्चतम न्यायालय का जो जो एक वर्डिक्ट था, उसी को जो उच्चतम न्यायालय है उसने 2023 में बदल दिया है। उसने कहा है कि अगर नोटिस आया भी है तब भी जो सदस्य को डिस्क्वालीफाई करना है या नहीं करना है, उसका जो प्रथम निर्णय दिया जाएगा वो स्पीकर द्वारा ही दिया जाएगा। तो ये बात आपने याद रखनी है, राइट। आगे देखते हैं, ये टेंथ स्केड्यूल के बारे में हमें पता होना चाहिए, क्योंकि जब संविधान बना था तो आप जानते हैं उसमें आठ ही अनुसूचियां थी, जो बाद की नौ, दस, ग्यारह, बारह आपको दिखती हैं वो संशोधन द्वारा जुड़ी गई हैं। तो आगे अभी हम अगर दल बदल कानून की बात करूं तो उससे जो संबंधित अनुसूची है वो है आपकी अनुसूची दस, ठीक है। और ये कब जुड़ी है? ये आपकी उन्नीस सौ पिचासी में जुड़ी है, बावनवें संशोधन से, फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट जो नाइनटीन एटी फाइव में हुआ था, राजीव गांधी सरकार द्वारा किया गया था, तभी जोड़ा गया था। तो ये बात आपने याद रखनी है, राइट। आगे देखते हैं, अब देखिए इससे संबंधित एक प्रश्न 2014 में हमें दिखता है कि जो which of which one of the following schedule of the constitution of India contain provision regarding to anti defection. ये है एंटी डिफेक्शन कहाँ है आपका, दसवीं अनुसूची पे, राइट। तो ये बात आपने देख लेनी है। अब देखिए अभी महाराष्ट्र में कुछ एक राजनीतिक मुद्दा गर्मा गया था, ठीक है, ये फरवरी माह का है, ठीक है, 2023 का। हुआ क्या था कि जो फ्लोर टेस्ट होता है, तो फ्लोर टेस्ट किया गया था राज्यपाल के द्वारा, ठीक है। तो वहां पर ये प्रश्न चिन्ह उठ गया था कि ये गलत है, ये संवैधानिक तौर पे सही नहीं है। कुछ लोग कह रहे थे संवैधानिक तौर पे सही नहीं है, कुछ लोग कह रहे थे संवैधानिक तौर पे सही है, परंतु हमें एक संवैधानिक तौर पे इसको समझना पड़ेगा। तो पहले तो ये समझिए, जो फ्लोर टेस्ट होता है उसके बारे में कहीं पर भी संविधान में ये स्पष्ट नहीं लिखा है कि जो फ्लोर टेस्ट करेंगे वो राज्यपाल करेंगे, ये बात आपने याद रखनी है। इसीलिए देखिए एक होती है theory of observation. Theory of observation क्या होता है कि संविधान में कुछ ऐसी बातें लिखी होती हैं जिसका निष्कर्ष मतलब क्या होता है कि उसमें लिखा नहीं होता है परंतु उसको समझा जाता है। जैसे कि एक उदाहरण मैं देता हूं आपको, जैसे एक अनुच्छेद बावन में लिखा है there shall be a president, there shall be a president, ठीक है। तो शैल बी अ प्रेसिडेंट मतलब, तो यहाँ पर आप समझेंगे कि वहाँ पर एक ही प्रेसिडेंट होगा, यानी कि किसी भी तरह का एक संवैधानिक संशोधन करके ये नहीं किया जाएगा कि दो राष्ट्रपति बना दिए जाएंगे, ठीक है। तो यहीं पर एक थ्योरी ऑफ ऑब्जर्वेशन कहते हैं। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि जब मैं अनुच्छेद एक सौ तिरसठ को पढ़ता हूँ, जिसमें आपको पता है कि मंत्रिपरिषद वाली बात लिखी है और ये भी लिखा है कि मंत्रिपरिषद के अनुसार ही जो राज्यपाल है वो काम करेंगे, ठीक है।
तो जो एक अनुच्छेद है वहीं पर हमें ये भी पता चलता है अप्रत्यक्ष रूप से, डायरेक्टली लिखा नहीं है, अप्रत्यक्ष रूप से हमें पता चलता है कि जब भी जो सदन है जब वो सत्र में नहीं होगी, I repeat, जब भी जो सदन है वो सत्र में नहीं होगी तो वहां पर फ्लोर टेस्ट राज्यपाल करा सकते हैं, ठीक है। और अगर जो सदन है वो सत्र में होगी तो वहां पर जो फ्लोर टेस्ट है वो राज्यपाल नहीं करा सकते, वो स्पीकर कराएगा। I repeat, सदन अगर सत्र में है तो फ्लोर टेस्ट कराने का अधिकार किसके पास है? स्पीकर के पास। और अगर सदन सत्र में नहीं है तो फ्लोर टेस्ट कौन कराएगा? राज्यपाल। तो ये बात आपने याद रखनी है। जो मैंने आपको डेटा दिया है पूरा का पूरा ये डेटा यहाँ पर लिखा है। तो अनुच्छेद एक में ये अप्रत्यक्ष रूप से पता चलता है कि फ्लोर टेस्ट कराने का अधिकार है, संवैधानिक अधिकार है किसके पास? राज्यपाल के पास, पर तभी जब जब सत्र सदन में, माफ कीजिएगा, जब सदन सत्र में ना हो। ये बात आपने याद रखनी है। आगे देखते हैं। अब देखिए एक जो गिफ्ट है ये आप जानते हैं गुजरात में स्टैब्लिश किया जा रहा है। तो गिफ्ट में ये प्रावधान दिया गया है कि जब जब ये बजट प्रस्तुत किया गया था निर्मला सीतारमण जी द्वारा 2022 वाला, 2023 वाला नहीं, 2022 वाला, तो उसमें एक प्रावधान दिया था कि गिफ्ट में अगर कोई भी ऐसा जो विश्वविद्यालय है जो बाहर का है, विदेशी है और भारत में अपनी कोई शाखा खोलना चाहता है तो खोल सकता है, जिससे कि भारतीयों को जो उच्चतम शिक्षा पाने के लिए बाहर ना जाना पड़े, बाहर की यूनिवर्सिटी भारत में आए। तो इसीलिए हमें दिखता है कि जो ऑस्ट्रेलिया की जो डीकन यूनिवर्सिटी है, ठीक है, वो पहली यूनिवर्सिटी बनने जा रही है जो गुजरात में गिफ्ट सिटी में अपना एक यूनिवर्सिटी की ब्रांच खोलेगी, ठीक है। तो पहले तो ये याद रखना है डीकन यूनिवर्सिटी। और यहाँ पर ये बजट 2022 में अनाउंस किया गया था, ठीक है। गिफ्ट सिटी आपको पता ही है, ये गुजरात में स्टैब्लिश की जा रही है। अब देखिए यहाँ पर एक बात है जो आपको समझनी है, ये जो यूनिवर्सिटीज़ आएंगी, जो फॉरेन की यूनिवर्सिटीज़ हैं, इनको डोमेस्टिक रेगुलेशन से नहीं जाना है। देखिए इसको ऐसे समझिएगा कि जो आपका शिक्षा होता है वो एक समवर्ती सूची में आता है। समवर्ती सूची मतलब जहाँ पर राज्य और केंद्र दोनों मिलकर कानून बनाते हैं। तो यानी कि अगर डीकन यूनिवर्सिटी या कोई भी विश्वविद्यालय आता है, वो किसी राज्य में ही तो स्थापित होगा, तो राज्य के जो लोकल कानून होते हैं, ठीक है, वो उस विश्वविद्यालय में लागू नहीं होंगे। वो इसलिए किया जा रहा है कि जिससे कि जो जो फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ हैं वो आसानी से भारत में आए, ठीक है। अब प्रश्न है कि सर इसमें अगर राज्य के कानून लागू नहीं होंगे तो इसको रेगुलेट कैसे किया जाएगा इन यूनिवर्सिटीज़ को? इसको दो पैमानों में रेगुलेट किया जाएगा। एक तो केंद्र स्तर का कानून तो इसमें लागू ही होगा, केंद्र स्तर का जैसे यूजीसी, ठीक है, यूजीसी जो है, यूजीसी से अप्रूवल बहुत ज़रूरी होता है, तभी आपकी डिग्री मान्य होती है। तो केंद्र का जो कानून है वो तो लागू होगा, यानी कि यूजीसी द्वारा इसे रेगुलेट किया जाएगा। और इसके लिए एक और बॉडी बनाई गई है, वो है आपका IFSCA, ठीक है। तो IFSCA क्या है? ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, यानी कि कानूनी निकाय है। अगर मैं बोल रहा हूँ ये स्टैट्यूटरी बॉडी है तो ऑब्वियसली इससे जुड़ा हुआ एक अधिनियम भी होगा, तो वो अधिनियम है आपका 2019 का, जिसका फुल फॉर्म है international financial services centre authority act 2019। तो ये बात आपने याद रखना है। तो आप अपने मेन राइटिंग में अगर ऐसा लिखते हैं कि जो प्रश्न पूछा जाता है जो उसे इस तरह से कि शिक्षा के लिए काम कर रही है सरकार, तो आपने ये उदाहरण पक्का देना है। और आपने ये भी बताना है कि इसमें जो लोकल लेवल के जो रूल्स हैं वो तो लागू नहीं होंगे, परंतु यूजीसी का नॉर्म जो होते हैं वो लागू होंगे। और आपने I F एससीए जो अधिनियम 2019 का है वो भी है। तो ये आपने अपनी मेंस राइटिंग में जरूर रखना है। आगे देखते हैं, अब हम बात करेंगे, एक है ग्रीवेंस अपीलेट कमेटी। ये तीन कमेटी बनाई गई हैं, ठीक है। ग्रीवेंस, ग्रीवेंसेस मतलब होता है जो शिकायत हो जाती है, ठीक है, आपकी, आप जो एक आदमी होता है उसको जब शिकायत होती है तो उसी को हम ग्रीवेंसेस कहते हैं, ठीक है। आइए देखते हैं क्या है। तो जो जीएसीज हैं, ठीक है, जिसका फुल फॉर्म है ग्रीवेंस अपीलेट कमिटीज, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है कि पहले तो ये समझिए एपेलेट और एपेलेंट क्या होता है। जो शिकायत करता है वो एपेलेंट होता है और जो शिकायत सुनता है, जो संस्थान होता है वो एपेलेट होता है। एपेलेंट और एपेलेट, करने वाला एपेलेंट और सुनने वाला एपेलेट, ये बात आपने याद रखनी है। तो ये जो स्थापित किया जा रहा है ये केंद्र सरकार द्वारा किया जा रहा है और इसके तहत क्या होगा, जैसे कि फेसबुक हो, हो गया, ट्विटर हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, इसी से आजकल हमें देखता है कि सबसे ज़्यादा जो आपराधिक मामले आ रहे हैं ये इन्हीं फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम से ज़्यादा आ रहे हैं, ठीक है। आप जानते ही हैं किस तरह से आपकी ये जो डेटा है उसका गलत इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो आपको अगर इनसे कोई भी शिकायत होगी तो आप कहाँ जाएंगे, जीएसी के पास जाएंगे। ये तीन समितियाँ बनाई गई हैं, ठीक है, थ्री कमिटीज़ बनाई गई हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हम देख लेते हैं कि जीएसी के बारे में कुछ। तो ये जैसे कि मैंने बताया कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसने नोटिफाई किया है थ्री ग्रीवेंसेस अपीलेट कमिटीज़ को, ठीक है, कितनी, तीन, ये बात आपने याद रखनी है। और ये किस एक्ट, माफ कीजिएगा, किस एक्ट के तहत ये काम करेंगी, ये करेंगी IT rule 2021 के तहत, ठीक है। IT rule 2021 के हिसाब से ये काम करेंगे, इनको रेगुलेट इसके द्वारा किया जाएगा। और अगर मैं इसके संगठन की बात करूं, कंपोजिशन की बात करूं, तो जो तीन जीएसी बनाए जा रहे हैं, हर जीएसी में एक चेयरपर्सन होगा और दो होल टाइम मेंबर्स होंगे, ठीक है, और एक इसमें रिटायर्ड सीनियर एग्जीक्यूटिव होगा फ्रॉम the industry, ठीक है, जिसे तजुर्बा होगा इंडस्ट्री का, ठीक है, ये बात आपने याद रखनी है। और जितने भी इनके मेंबर्स हैं उनका जो कार्यकाल होगा वो टेन्योर होगा वो तीन साल का होगा। और ये तीन साल कब से शुरू होगा, जब वो अपने ऑफिस में आएंगे, ठीक है, जिस दिन वो अपने ऑफिस में बैठ गए हैं वहाँ से ये तीन साल शुरू होगा। तो इस तरह से आपने अपने मेन्स राइटिंग में ये मुद्दे जो भी मैं पॉइंट आपको बता रहा हूँ और इसके बारे में भी आपने रिसर्च करनी है, ठीक है। अब देखिए ये एक पिक्चर ही है जिसमें कि आप जानते हैं कि जो चीता लाया जा रहा है अफ्रीका से लाया जा रहा है, ठीक है। तो एक आपको पता ही है कि पूरे वर्ल्ड वाइड आपको दो तरह के चीता मिलते हैं, एक एशियन मिलता है, एक अफ्रीकन मिलता है। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे इस तरह से कंपैरिजन वाली पिक्चर आपके सामने रखिए जो आपके बहुत काम आने वाले है, ठीक है। जैसे कि आईयूसीएन के हिसाब से अगर मैं अफ्रीकन चीता देखूं तो वल्नरेबल वाली कैटेगरी में आता है, और एशियन चीता देखूं तो क्रिटिकली इंडेंजर्ड कैटेगरी में आता है, और साइटिस के हिसाब से देखूं तो अपेंडिक्स वन की लिस्ट में आता है कौन, अफ्रीकन चीता, और अपेंडिक्स वन की ही लिस्ट में आता है आपका एशियन, राइट, एशियाटिक चीता। और यहाँ पर फिजिकल कैरेक्टर आप देख सकते हो। यहाँ पर आप गौर फरमाइएगा, देखिए जो डार्क कलर होता है वो ज़्यादातर अफ्रीकन चीता का है, और जो थोड़ा सा उसके मुकाबले कंपेरेटिवली कम है तो वो है आपका एशियन चीता, ठीक है। और साइज में भी बड़ा होता है आपका अफ्रीकन चीता। तो इससे देखिएगा आपको मेंस मिलेगा, राइट, जब आपका पेपर होगा तो तब बात करेंगे। आगे देखते हैं, तो अपना डेटा आपने तैयार कर लेना है सारा का सारा। अब देखिए ये बहुत अच्छा, जैसे साइंस टेक में आपसे पूछा जाता है कुछ, तो यहाँ पर प्रोटोन थेरेपी, जैसे कि जिनको भी कैंसर होता था आप जानते हैं कैंसर का इलाज कैसे किया जाता था, कीमोथेरेपी होती है जो काफ़ी पेनफुल होती है, राइट। तो देखिए यहाँ से आप पहले पिक्चर देखिए, पिक्चर से आपको क्या समझ में आएगा, जैसे पहले जो इलाज होता था वो एक्सरे थेरेपी की जाती थी। ये राइट साइड आपको क्या दिख रहा है, एक्सरे थेरेपी। अब देखिए यहाँ पर ट्यूमर हो रखा है, ये वाला सेक्शन पे ट्यूमर हो रखा है, और यहाँ पर क्या होता था कि एक पेनिट्रेट किया जाता था, ठीक है, एक्सरेज को। और वो होता क्या था, चलिए ये जो डेड सेल्स हैं इस पे को, इसको तो वो तबाह करते थे, डिस्ट्रॉय करते थे, परंतु ये जो रेज हैं ये आगे भी फॉरवर्ड हो जाती थी, तो जो हमारे ऐसे सेल हैं जो ख़राब नहीं हैं उनको भी ये डैमेज कर देता था। ये वाली प्रक्रिया कौन सी, एक्सरे थेरेपी वाली, जो आमतौर पे देखी जाती है, ठीक है। अब जो नया इन्वेंशन हुआ है वो है प्रोटोन थेरेपी। प्रोटोन थेरेपी में क्या आप देख रहे होंगे, इसका कोई भी बाहर का ट्रांसमिशन नहीं होता और ये वहीं पर हिट करती है जहाँ पर आपके सेल डैमेज हुए हैं। तो ये है आपकी प्रोटोन थेरेपी, राइट। तो यहाँ से पिक्चर से हमें पता चलता है। तो यहाँ से हम देखेंगे कि प्रोटोन थेरेपी क्या है, ये टाइप ऑफ रेडिएशन है, ठीक है, है इसमें भी रेडिएशन, परंतु ये जो रेडिएशन क्रिएट किया जाता है ये प्रोटोन बीम से किया जाता है, ठीक है, एक्सरे नहीं है इसमें, ठीक है। और यहाँ पर क्या है, it uses proton rather than X-rays, ठीक है, यहाँ पर प्रोटोन का इस्तेमाल किया जाता है ना कि एक्सरेज का। और यहाँ पर हम ये भी कह सकते हैं कि कुछ इलाज में हम कर सकते हैं कि प्रोटोन और एक्सरे को साथ मिक्स करके हम इसका इलाज करवा सकते हैं, जैसे कि अगर कॉस्ट इफेक्टिव बनाना है, क्योंकि प्रोटॉन्स जो है it's it's very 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 costly, क्योंकि इसका इलाज हो सकता है कि जो आम नागरिक है उस तक वो उस उस बजट को ना झेल पाए, ठीक है। इसीलिए इसमें एक प्रावधान ये भी दिया है कि कहीं ना कहीं हम इसका जो एक्सरेज हैं और जो प्रोटॉन्स हैं उनके रेडिएशन को मिक्स करके ये कैंसर का इलाज कर सकते हैं, राइट। तो ये बात आपने याद रखें, तो आप प्रोटॉन थेरेपी को भी थोड़ा देख लीजिएगा, राइट। आगे देखते हैं माया सिविलाइजेशन, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये एक नई सिविलाइजेशन की खोज हुई है, राइट। ये कहाँ पर हुआ है, ग्वाटेमाला में, ठीक है। ग्वाटेमाला आप जानते ही हैं, जहाँ पर आपका जो नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका जहाँ मिलता है, ठीक है, जहाँ पर पनामा इस तरह के जो हैं वहाँ पर आपको मिलता है ग्वाटेमाला, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखेंगे जो रिसेंटली जो रिसर्चर है उन्होंने क्या डिस्कवर किया है, एक मायन टाउन को डिस्कवर किया है, ठीक है, जो कहीं ना कहीं कहाँ पर हमें दिखता है, नदर्न ग्वाटेमाला पे, ठीक है। और इसको जो डिस्कवर किया गया है ये लिडार से किया गया है, lidar, L I D A R. तो ये लिडार का फुल फॉर्म क्या है, लाइट डिटेक्शन एंड रेंजिंग, ठीक है। तो मतलब एक देखिए पहले से क्या होता था, एक देखिए तकनीक कितनी बढ़ गई है, पहले से ज़्यादातर एक्सकेवेशन किया जाता था, जैसे मैं हड़प्पा की बात करूँ, इंडस वैली सिविलाइजेशन की करूँ, तो खुदाई हो रही है, खुदाई हो रही है, तो कुछ अवशेष मिल रहे हैं तब पता चला अरे यहाँ तो सिविलाइजेशन होती थी, ठीक है। अब देखिए बिना खुदाई के भी पता चल जा रहा है कि भैया यहाँ पर क्या है, एक सभ्यता है। वो कैसे पता चल रहा है, with the help of L I D A R, lidar, ठीक है। तो इस तरह से हमें पता चलता है किसका, ये मायन सिविलाइजेशन का, ठीक है। और ये किसकी, मतलब इसमें ग्वाटेमाला के साथ और, और कौन सी कंट्री काम कर रही है, फ्रांस, ठीक है, इसमें फ्रांस काम कर रही है, राइट। तो इस तरह से कुछ टॉपिक आपके समक्ष ये दिए जा रहे हैं, जिससे कि आप इसको एक बार एग्जाम देने से पहले इन टॉपिक्स को एक नज़र मार लीजिए, ठीक है, राइट। तो आइए एक बार मेन बात कर लेते हैं, जैसे कि जो HCS 2024 के लिए Goyala Classes की तरफ से अब आपको कंप्लीट पैकेज दिया जा रहा है। कंप्लीट से यह मतलब है कि आपको अब ऑप्शनल भी अवेलेबल हैं Goyala Classes में। फिलहाल अभी चार ऑप्शनल हैं और बाकी भी ऑप्शनल अवेलेबल हो जाएंगे। तो वो चार ऑप्शनल कौन कौन से हैं, पॉलिटिकल, पॉलिटिकल जो आपका PSIR होता है, पॉलिटिकल साइंस इंटरनेशनल रिलेशन, वो ऑप्शनल अवेलेबल है, हिस्ट्री ऑप्शनल अवेलेबल है, ज्योग्राफी ऑप्शनल अवेलेबल है, राइट। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि आप देखिएगा कि यहाँ पर आपका ऑप्शनल नहीं है, जो मात्र आपका जीएस और हिंदी इंग्लिश जो आपका पूरा का पूरा जो आपका पेपर है वो आपको तैयार किया जाएगा। यहाँ पर ऑप्शनल नहीं है। बाकी ऑप्शनल वाली बात बोलूँ तो चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे का, दैट्स इट. और ये बिना ऑप्शनल के चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे। और अगर आपको बेसिक भी चाहिए, फाउंडेशन भी चाहिए और ऑप्शन भी चाहिए, साथ में पूरा पैकेज चाहिए, मतलब पूरा प्री कम मेंस पूरा का पूरा, तो वो आपको पड़ेगा मात्र thirty nine thousand nine hundred ninety nine, right. तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे ऑप्शन, यहाँ पॉलिटिकल साइंस ऑप्शनल है, यहाँ इकोनॉमी ऑप्शनल है, यहाँ हिस्ट्री ऑप्शनल है, या ज्योग्राफी ऑप्शनल। जैसा कि मैंने कहा था चार ऑप्शन अवेलेबल रहेंगे, प्लस आपका फाउंडेशन कोर्स। फाउंडेशन कोर्स मतलब बेसिक से आपको पढ़ाया जाएगा, राइट। और ये कुछ अचीवमेंट्स देख सकते हैं, राइट। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारा टेलीग्राम चैनल है जिसमें डेली अपडेट्स होते हैं, तो आपने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना है और अपनी तैयारी को बेहतर बनाना है, राइट। तो मुझे उम्मीद है जितने भी टॉपिक आप तक दिए जा रहे हैं तो आप अपने इन टॉपिक्स को रिवाइज करेंगे और होप सो कि ये टॉपिक्स आपके मेंस में आए, राइट। तो यहीं से मैं अपना लेक्चर एंड करने जा रहा हूँ। जय हिंद।